इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं कम्प्लीट जून मंत के वोकैब जोके दहिंदू से लिए गये हैं तो शुरू करते हैं पहला को पहला वर्ड है हमारा नेव नेव का मतलब क्या होता है कि डिसॉनेस्ट होना फ्रॉड होना उसको बोलते हैं नेव और इसका सिन लेडिकरस लेडिकरस का मतलब क्या होता है कि अजीब होना उटपटा होना रेडिकुलेस होना अबसर्ड होना उसको बोलते हैं लेडिकरस उटपटांग चीज करना ठीक है उसको बोलते हैं लेडिकरस नेक्स है मारा स्टाइफल स्टाइफल का मतलब होता है सफो किसी चीज को त्यागना छोड़ दिना ठीक है डिसोन कर देना उसको बोलते हैं एब्दिकेट ठीक नेक्स है मारा ग्रेपल का मतलब क्या होता है कि इंगेज इन इसी लराई लरना जिसमें कोई भी हत्यार का यूज़ नहीं हो ठीक है हाता भाई करना उसको बोलता है ग्रेपल तेक बार परिसे देख लेते हैं नभ का मतलब डिस्वने स्वनेश परसन लेडी को मतलब उट पटांग तो यह स्थाने तर्जाना ने अनेटलीजयंट होने वरीड होना एन ऐसी और घ्री त्राइँ के उसको क्या बिलते हैं और फ्रॉड बॉलते हैं एंक्सियू विट लगा सकते हैं इसके साथ बात चीत होना उसको बोलते हैं पाड ले जैसे कॉंग्रेस बीजीपी की साहतBACK कर रहा है तो वो क्या हो जागा पाड़ ले फाला जाएगा तो मस्सक्थ nook मतलब कर तक चैन्सेज का गरेंजेश को कैंसेर कर देना शोकम कलते हैं रिउन्हिक कड़ा देना तो उसको इसको बता जाता है किसी चीजiliar में कुई tina हमारा जेंग्चारा मतलब होता है एस समय की बात कर एक सिसु इवेंट की बात कर रहें उसको बोलते हैं और शायर समय और कि बात करने बोलती है और यह कहा है नाउन है डिक है अट ये पार्टिकुलर पॉइंट और इवेंट है रॉख जाना पॉस ले लेना ब्रेक या फिर इंटर्बल उसको क्या बोलता है यह नावन है टिक है इंटर्बल ब्रेक पॉज एसोर्ट का मतलब क्या होता है किसी चीज में गुरूप में बाढ़ देना किली से क्लास मिक्तिक क्राइब क्या बनते हैं ट्रोंते हैं किसी का गूरूप कर देंगा आप नेक्स नहीं हमारा डिसीमिनेट का मतलब किसी चीज को फैलाना किसी इंफोर्मेशन को एक जिगा से दोसरी जगा फैलाने को क्या बगते हैं डिसीमिनेट करना इस्प्रेड ना ठीक है नेक्स नहीं हमारा अंसेटलिंग करby अनसेटलिंग का मतलब होता है बेचैन होना हूां शायटी इन्सिन इस डिस्टे पूर्विन्स इसको बन जती है करेंसेटलिंग कि नेक्स सामारा लिवरेज लिवरेज्फ का मतलब कि सीज कब जादा से जादा उप उठाना हूं हूं चाहिदयक है उज स्टु और जसको लिए साथ क इसको मतलब तो नश्राला को बरते हैं बर केट हम दिगां पने इन आपय़ टान आप सभोवन प्रेस्ट सब्सक्राव कॉग अट लॉपके मतलब मतलब होता है कि सीज थे धार होना मजग मतलब आधे रहेल लlor घुक्रलिंग tutor तिमीनेंट सकॉप मतलब बोरोटा है इंवरार कंप आप पर्चार करना त्हों को होता है ऑज इसको से देखाअ होता है जो कभी नहीं मरें तो बहुत जादा अ झेडान सको बलता है इम्रटन नेक्स्ट है हमारा रेuleवेज्ट ञेट के मतलब होता सबबाइब देख लिए का मतलब क्या हो गया डिस्ट्र एकुन हो डीका मंस्टइशThe अब्ह लोग ने देखा क्लिकलिक है डीक केलर ने कök4 तो आप क्या किए तो यून्हें इक सांत जोडने के ऐसकी मस्टर होता है अब्क क्या direct होता धर टाक हया है ठीक है string उसको बोलते है excitement एनिके रॉजिंग नेक्स्ट नेफरिस का मतलब होता है पापी जो होता है sinful ठीक है criminal, wicked यह सारे कहने हैं synonyms से नेफरिस का मतलब बे-इमान इंसान जो है जो पापी है उसको बोलते हैं hegemony, hegemony का मतलब होता है leadership dominance जो परधान है उसके लिए बोलते हैं hegemony ठीक है जैसे गाउं का परधान होता है ठीक है उसको क्या बोलेगा है hegemony और यह कहा है noun है next है मारा concomitant concomitant का मतलब होता है कि किसी चीज़ से related associated ठीक है या फिर attendant उसको बोलते है concomitant next किसी चीज़ से उसका relation है related है एक दूसरे से उसको बोलते है concomitant अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो please hit the like button next है delegate delegate का मतलब क्या होता है agent representative जैसे हमारे इसको क्या बselsायो मैंने किसी चीज को प्रती मिदी मने किसी चीज़ कर रहे हैं उनको क्या बोलते हैं उनको बोलते देलीगेट jedoch कि और फर्व की तरव यह उसको बोलते हैं or का मतलब मतलब होता या यह यह ब स्चेज बात नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, substantive, substantive का मतलब क्या होता है, किसी चीज की importance है, considerable है, उसको बोलते है substantive, कोई चीज अगर important है, considerable है, considerable है, उसको छोर के हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते हैं, उसको बोलते है substantive, next है हमारा, sacrosand, sacrosand का मतलब होता है कि किसी धार्मिक चीज के साथ छे भार्मिक, रिलीजियोस , के साथ छेहरचार करने को स्थैकरॉसेंड बोलते हैं। नेक्स्ट है parent खुरीटीज का मतलब होता है counter यह 선 निवद्ध स्थरीजियों पर्श्वेसिब पर्स्वेसिब का मतलब होता है कि कोई कोई बात कितना यकीनी है उसको बोलते हैं परस्वेसिव कंवेंसिंग कितना कंवेंसिंग है कितना इफेक्टिव है ठीक कोई बात मानने लाइक है या नहीं है उसको बोलते हैं परस्वेसिव ठोस ठीक है यकीनी एक माइंड के लोग जो होंगे उसको क्या बोलेंगे युनेनिमसली बने सब कोई एक ही बात पर सहमत हो रहा है उसको बोलते हैं युनेनिमसली तो एनिम का मतलब एनिम जहां पर आ जाएगा इसका मतलब होता है है बूल फ 912 चिंडल से छ इंज़ोड़ कर लिए दूध का मतलब हों अब इन लिए कि नएकसा के लिए ऌसी और दिशिए ऐसाइफ लगाना पार रहा है व्याव ऊसको करने की और दोस है वह सीवा मघंस नाम तक हिंक होmost लोग और रस्टिक है और इस अदश्ट रूस क्या है तो ये दोनों क्वाइए prose लिक्स से सेरप का मतलब क्या होता है हम लोग जो तांग बोलते हैं ठीक है जिस पे सामानुमार रखते हैं उसको बिदर से तो यह नाउन के तरफ ही हो 53 हम कह टीक है किसी को सामाट बखते हैं ठीक है भर्व की बात करें तो किसी चीज को टालने को बहुतने से झेक्सक्त हमारा pregnantor kg को प्रेस करना है ऑज मुध क्रेलिटन टूपर सम्झिंग मनें वो जो भी किया है उसके को उसको credit देन अपर ऑफ्राइज करना ठीक है उसको बोलते है credit नेक्स ना मारा incur incur का मतलब होता है किसी चीज को जहेलना सफर करना एक्सपिरियंस करना किसी चीज को बोलते है आपने उपर लेते रिसपेश करता है ऑर वर्व करता हो प्रसपेक्ट का मतलब क्या होता है zalब अगर वर्व की तरह ये सरवे कडा जा पार गडालना इंस्पेक्ट करना व्यंत्रुटब्स फोर्व इस चार्ज कर देना खाडिज कर देना उसको बलते हैं इंडिक्ट का मतलब होता है आरोप लगाना तोहमत लगाना एक यूज टीक है चार्ज उसको बलता है इंडिक्ट इंसर्जन इंसर्जेंट का मतलब क्या होते है सेothy भागस सिंह का निग रिवल टिक मनने वदरोही जो गपान ओवाज उठाए उसको बोलते हैं इंसर्जेंट बोलते हैं रिवाल और रिवल बोलते हैं। तो रिवेल का भी बहुत बार मीनिंग पूछ गया है कि जो गब्मेंट का अपोस करें उसको बोलते हैं इंसर्जेंट नेक्स्ट इंप्रेसीव होता है या जैसे राजा उन्लो के बात में बात करते हैं इसके सान उसकर wrap consistent क्या होता है। उसके सान ठीक है मेंगनीफे से ऐंगनेर इंप्रेशिव ठीक हूसको बोलता है किस्प्ल Defender Unfind pew जो छीज पियोर है Rीयल है Sensitiveय ज्यनुवेन है उसको बोलता है नेकस्ट नेक्स्ट के प्रट अजीबुन होना वेयर इसेंटीजर इसंटेटीजिस्टारे का सुजाएगा टंफट योड नेफजीए और फॉटी टिक यादकना और अजीब नेक्स कैकस का मतलब होता है कि हम जमावरा एसेंबल गेदरिंग सम्मेलंज जलसा ठीक है तो अभी अभी हम लोगों ने वर्ड परहा एसेंबल से रिलेटेड मीटिंग से रिलेटेड वह वर्ड आपको रिकॉल करना याद करना है ठीक है क्या सिनोनिम्स था कैकस हो जाएगा तक मुरेटियम का मतलब क्या होता है बैन लगा देना वहिवितकर देना इंबारगो भी बहुत अचा वरेट पूछा जाता बड़ आफ़ थे ऑबार बार पर आप कोई भी चेंज नहीं ला सकते हैं वह चीज फलेक्सिबल नहीं है उसको बोलते हैं इंट्रांजींट टिकंशे हो बोलते हैं depends टिक है अन्वैबरिंग अन्वैबरिंग का मतलब क्या होता है कि जो चीज रुका हुआ है थिक käytन स्थीरर इस्टेडी फिक्स्ट रिजूलूट यह सारे सिनोनिम से इसके अन्यवेवरिंग का मतलब चो चीज इस्टेडी है रुका हुआ है ठहरा हुआ है इसकर्ज का मतलब क्या होता है कि किसी चीज पर बैन लग जाना ठीक है कर्स एफलिक्शन यह बोलते हैं उसको सार्प जो देते बूरा है तो उसको पते हैं इसकष्ट के चीज कहां अब किसी का बुरा चाना को संदि बोल सकते हैं कि वह सार्प दे रहा के मेरा बुरा हो जाय को चाहिए तो इसको बोलते हैं इसकरज बॉन होमी का मतलब होता है खुस मिजाजी जो होता है जिन जेनितेली चेरफुल फ्रेंडिलिनेस उसको बोलते हैं बॉन होमी इस जो लोग के साथ अच्छा बेहवार करें ठीक है उसको बोलते हैं बॉन होमी जरूरत नहीं था अंजस्टिफाइड है जरूरत नहीं है उसको बोलते हैं ठीक है नेक्स है हमारा इग्रेस का मतलब क्या होता है डिपार्चर एग्जिर्ट लिविंग मैंने कि किसी चीछ को छोड़ करके चले आना उसको बोलते हैं इग्रेस ठीक है यानि कहीं से निकल जान एकक्र तो चले जानौक नेक्स्टेमारा घ्रेस क्या ग्षण कर दो उसको बोलते क्रिभिंगल्य पार्ट कुडस पर सेंक्र पांट केंद्र ठीक है इसको बोलते हुँ की आनिक्स है जो आदमी बहुत साध़्गी पसंद हो जो आदमी बहुत हार्ड हो हर्स हो ठीक है उसको कमफर्ट से कोई मतलब नहीं उसको बोलता है इसपर्टन ठीक है हार्ड हो वो आदमी ठीक है उसको बोलता है इसपर्टन साथगी पसंद हो कि मतलब होता है किसी पर करना रहा करना ठीक को बोलता है क्लिमनर और चिंब ंसके लेडी मंजिक चाहरण जायगा लेनिवा से बहुता है तो थिसके मांने जैसे बोलते इस को जद्डज को टैया नहीं होना चाहित सबसे मतलब क्या होता है इनोवेटिव क्रियेटिव कोई चीज नयाव चीज बनाना उसको बोलते हैं तो इंट्रेंट जैसे हम लोग इंट्रांस बोलते हैं तो इंट्रेंट का मतलब क्या हो जाएगा इंट्रेंट का मतलब होता है प्रोब्लम है डिफिकल्टी है तो याद रख सकते हैं के जो लोग सिक्रेट पीते हैं उनको क्या मिलता है सिर्फ क्रिटिसिजम है ही मिलता है ठीक तो ऐसे करके याद रख सकते हैं फ्लैक का मतलब क्रिटिसिजम नेक्स्ट इस चीज़ को खतम कर देना डेत तक पहुंचा देना ठीक है डिस्ट्रोय कर देना उसको बलते एक्स्ट्रमिनेट टिक है डिजरनेबल डिजरनेबल बहुत बार एक्जाम में आया इस चीज़ को खता है नोटिसेबल हो जो चीज़ दिखाई देखके लिए उसको बलते हैं डिसनेबल नेक्स्ट हमारा हर्ल का मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ को जैसे सिक्का को चालना ठीक है या फिर किसी चीज़ को थो सम्टिंग विद्ग्रेट फोर्स बहुत जादा एनरजी के साथ खेट जल लगा करके इसे को होता है कि नेक्सट पर उसांत करना सूधीं अलिवेटिंग एस और विच्शण बूचे आते हैं पांप प्रेश्ट के सब्सांत लिवेधिंग से नेक्स हमारा पर मूंत कोचिंग कर लिए म mahdoll fever ध्लिए में अवाम सिप्रम होता है का मतलब का होता है कि कोई चीज माल लेना है कि कमी है उस parks जील कर लिये तो इस पर लिये को इस को है फॉतिकल कर लाना माल लेना कैसा उचाह इसा हुआ होぎा दोर ब्रिच्ट नेक्स्ट है मारा dispel dispel का मतलब होता है banish banish कर देना dismiss कर देना expel कर देना यानिकि किसी चीज से दूर कर देना ठीक है dismiss कर देना dispel बोलते है उसको नेक्स्ट है मारा prism sures prism sures का मतलब क्या होता है बहुत ज्यादा over confident होना अक्रू होना ठीक है present over confident arrogant उसको बलते है prism sures ठीक है तो यहां प्रिजर्म टिप और प्रिजर्म sures यह दोनों अलग अलग वर्ड़ है एक साथ नहीं मिला दीजिएगा ठीक प्रिजर्म का मतलब होता है किसी चीज को कर लेना ठीक है किसी बेसिस पे उसके बाद prism tip का मतलब क् पिरोगेंट नेक्स्ट है मारा इस्टो का मतलब क्या होता है किसी चीज को किसी को encourage करना या किसे चीज में fuel या coal डालना तेक उसको बलते हैं इस्टो का मतलब add fuel coal और encourage करना ऑग उकसाना नेक्स्ट है मारा kanjektwo स्वाइब देख रहते क्या होता तो यहीं से आ गया इस दुबारा है कने इसको की 취 मतलब होता है क्षर करना ड स्पेक्षाख्ण अनुमाल लगाना और न लगते छिंद कर इंफेंऄिशन इन्फर्मेशन की कमी पका दिया है इतना तेयर का लेक्ट्टर कौन समक इसoter से कॉस्ति इन्हें और इसाहिद है यहिए पिए नाँ बोलते हैं स्टल्टिफाई टिक है वने पका देना नेक्स अभी टीक का मतलब क्या होता है कि तो रिजेट कर देना इस अब कर देना डिनाई कर देना तो रिबुट तो रिबुट रिबुट का सिनुनिम्स कहा है रिफ्यूट है याद रखेगा मिसले का मतलब क्या होता है कि किसी चीज को खो देना गमा देना लूज मिस्प्लेस उसको बलते हैं मिसले मिस्प्लेस और लूज ठीक है लॉस सरी ठीक है कॉनेंडरम का मतलब क्या होता है प्रोब्लम होना डिफिकल्टी होना चुंबल दोसी विए अच्छ आदमी नहीं है थिके वह उसको कह बलते हैं नेक्स एमारा पैलेटिव का मतलब क्या हुआ अन्हाज़ाइस जो कहुंता है जो बलता है कि अजैने को चुकत 7 डिफिक्रिशनस एक को बहुत पसंद नहीं है वैसा हो जाना उसको बगते प्लाइट इंडूर्स का पर किया होता है कि सपोर्ट करना तो विडियो अच्हान होगा होगा ये विद्वी जो है